कल यानि 16 जनवरी से देश भर में कुरोना वेक्सिनेशन अभ्यान शुरू होगा वेक्सिनेशन अभ्यान को लेकर उत्तरा खंड में तैयारियां पूरी हो चुकी है वेक्सिन सभी जिलों में पहुँचाई जा चुकी है वैक्सिनेशन को लेकर केंद्रियस स्वास्त मंत्राले ने गाइडलाइन जारी की है इसमें बताया गया है कि वैक्सिन किसे लगेगी और किसे नहीं कि इन सरकार के अनुसार ठीका करण की अनुमती केवल 18 साल से अध्यकुम्र के लोगों को दी गई है इसके लावा गर्बवती और सन पान कराने वाली महिलाओं को भी वैक्सिन नहीं लगाई जाएगी साथी ऐसे महिलाएं जो अपनी गर्बवास्था को लेकर सुनिश्चित नहीं है उनको भी वैक्सिन पहले चरण में नहीं लगाई जाएगी इसकर अबार दूसरे कुराख उसी वैकसिन की होनी चाहिए जिसकी पहली डोज ली गई थी उनलोगों को भी वैकसिन नहीं दी जाईगी जिनमें कुरोणा का संक्रमर आक्टिव है साथ ही ऐसे लोगों को भी टीका नहीं लगाया जाएगा जिनका गंभीर बिमारियों के कारण अस्पितालों में इलाज चल रहा है देश भर समेत कल से देरदून जनपद में भी क्रोना वैक्सिनेशन अभ्यान शुरू होने जा रहा है देरदून जलादिकारी आशी श्रिवास्तर ने बताया कि जिले में आज अस्पितालों को वैक्सिन भीर्ज दी गई है कल चार अस्पितालों में वैक्सिन लगाई जाएगी रिशिके शेमस और मिलिटरी अस्पिताल में भी वैक्सिन लगाई जाएगी इस अभियान के तहट 28,000 वैक्सीन प्राप्त हुई है प्रतियक टीका करण केंदर पर एक दिन में 100 लोगों को वैक्सीन लाई जाएगी कल 16 तारीक को चार जगहों पर टीका करण अभियान सुरू होगा ये दून मेडिकल कॉलेज का जो हॉस्पिटल है दून हॉस्पिटल इसके अलावा महन तिंद्रेश हॉस्पिटल, हिमालियन हॉस्पिटल और SPS रिशी केश इन चार जगहों पर सुरू किया जाएगा इसके अलावा सेंट्रल गवर्मेंट के इंसिट्यूट एमस में और जो मिलिक्टरी हॉस्पिटल है इन में टीका करण अभियान का प्रारंप किया जाएगा और इस अभियान के तहट जो हमें वैक्सीन लगभग 28,000 के आसपास दोस प्राप्त हुई है उनको वैक्सीनेशन के प्रक्रिया कल से शुरू की जाएगी वहीं उत्तराखण में करोना के नए स्ट्रेन ने दस्तक दे दी है राज्य में नए स्ट्रेन का पहला मामला देरदून जले में पाया गया है जलदिकारी ने बताया की मरीज को पहले से है आईसोलेट कर लिया गया था मरीज के कॉंटेक्ट में आने वाले लोगों को ट्रेस कर उनकी सैंप्लिंग भी किया रही है जिनके अंदर ये पूस्टी हुई है उनको हमने पहले से ही आईसोलेट कर रखा था और इसके अलावा वह आईसोलेशन में है और उनका अभी सेंपल जो है दुबारा भी कनफर्मेटरी टेस्ट के लिए जाएगा और उनके जो कॉंटेक्ट है उनके कॉंटेक्ट को ट्रेस कि जा रहा है और उनकी सेंपलिंग आज की जाएगी,